हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आवर एट्यूब चैनल स्वागत है आप सभी का दोस्तों आज के वीडियो में हमें एक बहुत ही खास पौधे के बारे हम बात करने वाले हैं दोस्तों वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहा है या चीकू का पौधा है चीकू में बिटामी ने भरपूर मातरा में पाया जाता है जो आँखों के लिए काफ़ ज़्यादा फायदे मन्द होता है तो दोस्तों बात करते हैं इसके अलवा और क्या-क्या फायदे हो सकते हैं चीकू खाने के तो दोस्तों जिन लोगों को एनेमिया की सकायत EU शरीर में खून की कमी की सकायत उनें इसका सेवन जरूर करना चाहिए क्यूंकि इसमें काफी मातरा में आयरन मौहजूद होता है जो सरीर के लिए काफी जयदा फायदें बने इसके अलावा दोस्तों चीकू में ग्लुकोज पाया जाता है जो सरीर को तुरांत इनरजी दिने का कारे करता है जो लोग एकसरसाइज करते हैं या जो लोग बाल्डी बिलने का सोख है वो इसका सेवन जरूर करें यदि कोई वेक्ति अपनी हड्डियों को मजबूत बनाना चाहता है तो चीकू को आज से खाना शुरू कर दे इसमें कैलिसियम, फासपोरस और आइरन की वरपूर मात्रा पाय जाती है जो हड्डियों के लिए काफी आवस्यक होती है चीकू में एंटिवाइरल, एंटिपरसिटिक और एंटिवेक्रियल गुड पाय जाते हैं जो सरीर में किसी भी तरह के बैक्टेरिया या फंगई आने से रोकते हैं जिन लोगों को बराबर कबज की सिकायत रहती है उन्हें कबज से बचने के लिए चीकू का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसमें काफी माद्रा में फाइवर मोजूद होता है जो कबज से आपको राहत दिलाता है इसके अलावा या सरीर में अन्य संक्रमहर से लड़ने के लि यूरीन के रास्तियानी पेसाब के मास्तरें बाहर निकल जाती है साथ ये गुर्दे के रोगों को में काफी रच्छा करती है सर्दी में और खासी के लिए चीकू रामबाड का कारे करता है ये पुरानी से पुरानी खासी में भी काफी राहत प्रदान करता है इसके अलबा दोस्तों यह फल दिमाग को सांत रखने में और तनाओ को कम करने में भी मदद करता है दोस्तों चीकू में ग्लुकोज की अथि मात्रा पाई जाती है जो सरीर को तुरंत रुजा प्रदान करता है जो लोग रोजाना पैया में कसरत करते हैं उन्हें उर्जा की बहुत आसकता होती है ऐसे लोगों को चीकू को प्रतिदिन सेवन करना चाहिए कार्बो हाइडरेट और न्यूट्रेंट से भरपूर चीकू गर्वावस्ता के दोरान बहुत लापदायक होता है इसके अलबा अस्तन पान करने वाली महिलाओं के लिए भी बिसेस लापकारी होता है इससे सरीर में कमजोरी दूर होती है जी मिचलाना और चक्कराना जैसे समस्याओं से भी बचा होता है दोस्तों चीकू में तुचा को लाप पहुचाने के गुड़ पाया जाते है इसमें बेटामिन एक काफी अधिक होता है जिसे तुचा का रंग निकरता है और तुचा में नमी भी बरकरार रहती है तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी नई जानकारी दिये अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ जरूर सेर करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले थैंक यू फार वाचिंग वीडियो थैंक यू वेरी मच